सतनाम धर्म के प्रवर्तक बाबा गुरु घासीदास की जयंती के मौके पर कल प्रदेश में विभिन्न कार्यक्रमों का आयोजन किया गया। इसी कड़ी में बाबा घासीदास की जन्मस्थली गिरौदपुरी धाम में कल से तीन दिवसीय गुरु दर्शन मेले की शुरुआत हुई। इस मेले में छत्तीसगढ़ के अलावा दूसरे राज्यों के अनुयायी भी पहुँचते हैं। छाता पहाड़ स्थित मेला स्थल पर जिला प्रशासन की ओर से अनुयायियों की सुविधा के लिए कई तरह के इंतजाम किए गए हैं। मेले के आयोजक मंडल के एक सदस्य ने बताया कि गुरु घासीदास की जयंती के मौके पर यहाँ बड़ी संख्या में लोग पहुँचते हैं।
गिरौदपुरी में लाखों के भीड़ में श्रद्धालु आज पहुँचे हुए हैं और इस बीच में बहुत से श्रद्धालु आकर बाबा जी के आशीर्वाद प्राप्त कर रहे हैं। और यहाँ का जो मेला है, जो फागुन का पंचमी, षष्ठी और अष्टमी को होता है तो उस, उससे अपेक्षा आज ज़्यादा भीड़ है। यहाँ लाखों की संख्या में आज बहुत भीड़ है यहाँ। और बहुत से ज़्यादा यहाँ पे श्रद्धालु लोग बाबा जी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए आ रहे हैं।
उल्लेखनीय है कि गिरौदपुरी धाम में बाबा गुरु घासीदास के स्मरण में एशिया का सबसे बड़ा जैतखंभ भी बनवाया गया है। यहाँ दर्शन के लिए पहुँचे अनुयायियों ने कहा कि मेले स्थल पर सभी तरह की व्यवस्थाएँ उपलब्ध हैं।
बहुत बढ़िया है अच्छा है बाबा के दर्शन करने के लिए आए हैं पूरे फैमिली सहित आए हैं और बार बार आने की कोशिश करेंगे और जैतखाम चालू नहीं हुआ है बस यही एक मलाल है।
वहीं घासीदास जयंती के मौके पर कल बेमेतरा में सतनामी समाज की ओर से सतनाम शोभा यात्रा निकाली गई। इस मौके पर सतनाम अखाड़ा और पंथी नृत्य के माध्यम से लोगों तक सतनाम का संदेश पहुँचाया गया। और ये शोभा यात्रा कोबिया चौक से शुरू होकर मुख्य मार्ग से होती हुई शहर के सभी प्रमुख जगहों से गुजरी।